Good morning, class third. We are uh, studying English reader today and we will start a new chapter, lesson number 12. The chapter name is The Birth of Jesus. Jesus का जन्म। ठीक है? उनके बारे में स्टोरी जीसस क्राइस्ट है ना? क्रिश्चियंस के वो है ये गॉड होते हैं और उन्हीं के बर्थडे के में आप क्रिसमस डे है ना सेलिब्रेट किया जाता है। तो इनके बर्थ की स्टोरी है चलिए स्टार्ट करते हैं। A young lady called Mary, a simple maid about 15 years of age, was praying in her home. All of a sudden, she saw a stranger brighter than the light of day standing before her. एक यंग लेडी है ना, एक जवान औरत थी, उसका नाम क्या था? मैरी। और बहुत ही वो सिंपल कपड़ों में थी, बहुत ही साधारण सी दिखने वाली, और उसकी एज कितनी थी? फिफ्टीन ईयर्स। वो अपने घर में प्रार्थना कर रही थी। अचानक से उसे बहुत ही ब्राइट मतलब तेज़ी से जलने वाली क्या लाइट दिखाई पड़ी उसको अपने सामने। तो मैरी थोड़ा फेल्ट फ्राइटेंड फ्राइटेंड मतलब डर गई वो। At the presence of this unexpected visitor मतलब उसे लगा कि अचानक से कौन आकर उसके सामने खड़ा हो गया और लाइट सी जलने लगी, बहुत तेज़ रोशनी थी तो वो घबरा गई। तो वो समझ गई she understood that he was not a man but an angel कि वो कोई साधारण आदमी नहीं है, बल्कि कौन है, एक एंजल है। तो एंजल ने उसको बोला, मैरी तुम घबराओ मत, you will bear a son, तुम्हें एक क्या होगा, बेटा होगा, जिसे, जिसका नाम क्या होगा, टू बी कॉल्ड जीसस, जिसे जीसस बुलाया जाएगा, और वो बहुत ही महान होगा और सभी लोग उसको किस नाम से जानेंगे, son of the most high, मतलब बहुत ही ऊँचा, उच्च बेटा, which is one of the names of God, जो कि एक भगवान का एक नाम है। He would make him a king and his kingdom shall never an end. वो क्या बनेगा, राजा, और जो उसकी राज्य होगा वो कभी भी ख़त्म नहीं होगा। तो जो एंजल दिखाई दिया उनको लाइट में, उसने उनको ये सारी, मैरी को ये सब बातें बोली। Mary was betrothed and sometime later married to a young man of David's clan called Joseph. तो मैरी जो थी एक मंगेतर थी किसकी, जिसका नाम जोसेफ था उसकी, और कुछ टाइम बाद उन्होंने डेविड के एक, मतलब डेविड क्या, जैसे आपकी कोई जातियाँ होती हैं उसमें ही एक क्या था, वंश, डेविड एक वंश था जिसमें जोसेफ था, उस वंश का एक मैन, यंग मैन, उसने उससे मैरी ने शादी की। और जो जोसेफ था वो प्रोफेशन से, मतलब वो पेशे से क्या था, कारपेंटर, मतलब वो कारपेंटर बढ़ई का काम करता था। वो भगवान से डरने वाला था, बहुत ही पायस, मतलब बहुत ही प्योर और बहुत ही उच्च गुण वाला व्यक्ति था। अ फ्यू मंथ्स आफ्टर, कुछ महीनों बाद, उन दोनों की क्या हो गई, शादी हो गई और उन्हें जो उनकी जगह थी ना नज़ारत, वो उनको जो उनका होम टाउन था जहाँ पर वो रहते थे, उनका घर था, वो उन्हें छोड़ने पड़ा और वो कहाँ चले गए, बेथलहम में चले गए, जो कि किसका बर्थ प्लेस था, डेविड का, जो ज्यूस मतलब यहूदियों, यहूदी धर्म होता उनके महाराजा थे। दे ट्रैवल्ड, वो कितने दिनों तक उन्होंने ट्रैवल करा, मतलब घूमते रहे, यात्रा करी चार पाँच दिनों तक। जोसेफ पैदल ही चलता रहा और लीडिंग अ डंकी, मतलब एक डंकी उनके पीछे चल रहा था जिस पर मैरी बैठी हुई थी, मतलब चार पाँच दिनों तक वो ऐसे ही घूमते रहे। When they reached Bethlehem, और चार पाँच दिन बाद जब वो बेथलहम पहुँच गए, बेथलहम जगह का नाम है, the town and the local inns, वहाँ पर जितने भी मतलब वो थे, टाउन थे या जितने भी सराय थे, रहने वाली जितनी भी जगह थी वो सब भीड़ से भरी हुई थी। Joseph and Mary found shelter, तो उन्हें रहने के लिए एक मतलब कस्बे के बाहर एक कुटिया मिल गई। इन this grotto, इस कुटिया में, by the power of the Holy Spirit Mary was delivered of a son. Mary ने एक बेटे को जन्म दिया। She wrapped him in swaddling clothes, और उन्होंने जब वो उस बच्चे को उन्होंने स्वैडलिंग क्लोथ्स मतलब बच्चे के ही, बच्चे के कपड़ों में उसको रैप कर दिया, पहना दिए बच्चे के कपड़े और एक मैंगर में रख दिया। ठीक है, मतलब मैंगर जिसमें बच्चों को रखा जाता है। This boy was Jesus, और ये लड़का कौन था, जीसस। ये बहुत ही कमज़ोर पैदा हुआ था और बिल्कुल गरीबी में, बिल्कुल साधारण बालक था, लेकिन वो इस धरती पर क्यों आए थे, इस क्यों आया था, लोगों को उनके पापों से और जितनी भी मुश्किल परेशानियां हैं उनसे बचाने के लिए। एट अ शॉर्ट डिस्टेंस, कुछ दूरी पर इस कुटिया से एक group of shepherds were resting along with their flocks of sheep. एक गडरियों का जो ग्रुप था वो अपने भेड़ों के साथ, जो भेड़ चराते हैं ना, उनका एक ग्रुप था, मतलब कई सारे वो थे अपनी भेड़ों के साथ वहाँ पर रेस्ट कर रहे थे, आराम कर रहे थे। अचानक से वो उठ गए, उन्हें एक चौंक, मतलब चौंक गए, स्टार्टन मतलब चौंकना, वो उन्हें बहुत ही क्या दिखाई दी, रोशनी दिखाई दी, जैसे कि उन्होंने मतलब पहले कभी कोई नहीं देखा था। फिर से एक एंजल आया और उसने अनाउंस किया कि तुम डरो मत, मैं तुम्हारे लिए एक अच्छी खबर लेकर आया हूँ और इस पूरी दुनिया के लिए आज के दिन डेविड के सिटी में, डेविड के शहर में एक सेवियर, सेवियर मतलब बचाने वाला, उसने जन्म लिया है और वो कौन, कोई और नहीं बल्कि कौन है, भगवान, लॉर्ड क्राइस्ट हैं, क्राइस्ट हैं। You will find him, तुम्हें वो एक बच्चे के रूप में दिखाई देंगे। और उन्होंने मतलब वो बच्चों के कपड़े पहने हुए हैं और एक मैंगर में वो लेटे हुए हैं बिना किसी देरी के। तो वो लोग जो थे मतलब शेपर्ड्स जो थे वो जल्दी से पहुँचे उस कुटिया में और मतलब अपनी श्रद्धा उस बच्चे को देने के लिए। मैरी गिव the babe, तो मैरी ने बच्चों को, बच्चे को उनकी हाथों में दिया और उन्होंने उसे बड़े ही प्यार से पकड़ा और offered some lambs in token of devotion, और मतलब अपनी तरफ से उन्होंने उसको कुछ लैम्स मतलब शीप के बेबी को बोलते हैं ना, मेमने दी।
ठीक है तो जैसे ही उस एंजल ने अनाउंस की थी ना पहले जो मैरी को दिखे थे कि तुम्हारे एक बेटा होगा जिसको क्या बोला जाएगा, जीसस क्राइस्ट भगवान के रूप में वो पैदा होंगे और सब लोगों को उनकी जितनी भी परेशानी है उनसे छुटकारा दिलाएँगे। तो जब उन्होंने जन्म लिया तो फिर से एंजल ने अनाउंस किया लोगों को और वो उन्हें श्रद्धा देने के लिए मतलब उनके पास आए उनसे मिलने के लिए। ठीक है तो इस तरह से उनका जन्म हुआ था। जीसस क्राइस्ट कब बॉर्न हुआ था, कब हुआ था उनका जन्म? ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर, पच्चीस दिसंबर को, आज से लगभग दो हज़ार साल पहले, कहाँ पर? बेथलहम में, in Palestine. The day on which Christ was born, और जिस दिन क्राइस्ट पैदा हुए थे उस दिन को हम किस रूप में बनाते हैं? बहुत ही पवित्र दिन क्रिसमस डे के रूप में। क्रिसमस इज़ सेलिब्रेटेड, क्रिसमस को लाइट्स और कैंडल, मतलब इस दिन बहुत लाइट्स और कैंडल्स जलाई जाती हैं। ऑन दिस डे एक छोटा सा ट्री डेकोरेट किया जाता है बलून से, कैंडल से और स्टार से, और इस ट्री को क्या बोला जाता है? क्रिसमस ट्री, है ना। गिफ्ट्स इस पर हैंग किए जाते हैं, लटकाए जाते हैं बच्चों के लिए। और क्रिसमस की नाइट में जो चर्च है वो उसको सजाया जाता है चर्च को, और प्रेयर्स बोली जाती हैं। सब लोग क्या करते हैं? प्रार्थना करते हैं, और प्रार्थना करने के बाद सब एक दूसरे को क्या विश करते हैं? Merry Christmas. Then they go to each other house, वो एक दूसरे के घर जाते हैं और हैमा हाइमन्स बोलते हैं, मतलब क्रिसमस में जो गीत बोले जाते हैं उनको बोला जाता है। इन द मॉर्निंग, और सुबह को जब बच्चे उठते हैं और अब वो जब अपने तकिए के नीचे देखते हैं तो उन्हें क्या मिलते हैं? गिफ्ट्स मिलते हैं। और उन्हें लगता है कि ये गिफ्ट्स कौन ला कर रखता है उनके लिए रात में? Santa Claus. Children are very happy, बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं। They put on gay clothes, it is a joyful time for them and others. वो अच्छे अच्छे कपड़े पहनते हैं, है ना, और बहुत ही खुशी खुशी इस टाइम को सेलिब्रेट करते हैं। क्रिसमस केक काटा जाता है हर क्रिश्चियन के घर में। रिच फूड इज सर्व, अच्छा खाना बनाया जाता है, सर्व किया जाता है, एक दूसरे को दिया जाता है, मिठाइयाँ बांटी जाती हैं दोस्तों में और रिलेटिव्स, रिश्तेदारों में। They also give alms to the poor, और वो मतलब जो गरीब लोग होते हैं उनको दान भी देते हैं। Christmas is celebrated with great joy and holiness all over the world. तो क्रिसमस पूरी खुशी के साथ पूरी वर्ल्ड में सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। तो बच्चों ये आपका चैप्टर था, इसमें आपने बर्थ ऑफ जीसस के बारे में पढ़ा था और क्रिसमस के बारे में, ठीक है। और आपको अब इसकी ये फिल इन द ब्लैंक्स हैं, ये अपनी नोटबुक में करेंगे और राइट रॉन्ग अपनी नोटबुक में करेंगे।